नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। अपनी ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं और बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आपको जानकारी देने जा रहा हूं शुक्र ग्रह के बारे में। सभी लग्नों के अंदर शुक्र ग्रह का प्रभाव कैसा होगा, ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। शुक्र आधुनिक युग का सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है। कलयुग में शुक्र को सबसे ज्यादा महत्वता दी गई है, इसलिए कि जिंदगी के अंदर जो सभी सुख है वो शुक्र के अंदर आते हैं, चाहे वो मकान हो या वाहन हो, जिंदगी के अंदर कोई भी खुशी, किसी भी चीज को भोग करने के बाद जो आपको खुशी मिलती है, अगर आप गाड़ी चला रहे हैं उसके बाद जो सुख मिलेगा वो शुक्र उसका कारक होता है। तो कोई भी चीज शुक्र उसका कारक होता है। ऊंच कोटि का लग्जीरियस लाइफ शुक्र उसके कारक होते हैं। वैवाहिक जीवन शुक्र उसका कारक होता है, खासतौर से पुरुष का। गुरु निश्चित रूप से बहुत महत्वपूर्ण है, धन के कारक है, पर शुक्र तो सभी सुख के कारक है। और साथ ही साथ स्त्री की कुंडली के कारक होते हैं गुरु, शुक्र होते हैं पुरुष के, जो विवाह को बांधने का काम करते हैं गुरु, और विवाह को लंबा लेके जाना, निभाना, वो शुक्र के हाथ में। विवाह निभेगा नहीं निभेगा ये भी शुक्र के हाथ में। अब एक एक करके सभी लग्नों में शुक्र का क्या प्रभाव होगा ये हम चर्चा करेंगे, और बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में। वीडियो है बहुत महत्वपूर्ण है और शुक्र ग्रह बहुत महत्वपूर्ण है, तो ज्योतिष के माध्यम से और शुक्र को जानने के लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है। तो चर्चा करते हैं। अब सबसे पहले एक से लेकर बारह लगन है, कोई भी लगन हो सकती है, क्योंकि पहली लगन मेष होती है और हम एक एक करके बारह लगन के अंदर शुक्र का परिचय आपको देने जा रहे हैं। तो मेष लगन के अंदर लिखा होगा एक, तो मेष लगन हुई। तो मेष लगन के अंदर आप जानते हैं शुक्र को कौन से प्रभाव मिले। अब मेष लगन को भूल जाइए, शुक्र पे आते हैं। तो शुक्र के दो भाव होते हैं, दो राशियां होती हैं, और दो राशि होंगी तो कहीं ना कहीं किसी भी लगन में उनको दो भाव मिलेंगे। तो एक उनकी राशि है वृषभ, एक राशि है तुला। इन दोनों राशि के स्वामी होते हैं शुक्र। अब इसका मतलब यह कि मेष लगन के अंदर शुक्र को दो भाव के अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई। अब वो कैसी? तो दूसरा भाव आपके कुटुंब का होता है, आपकी सेविंग का होता है, धन का होता है, आपकी जो एकेडमिक एजुकेशन होती है उसका होता है, आपके खान पान का होता है। सप्तम भाव वैवाहिक जीवन के साथ साथ पार्टनरशिप का होता है, और दसम भाव के तरह रोजगार और साथ ही साथ डेली इनकम को दर्शाता है। तो भाव तो दोनों बहुत महत्वपूर्ण है, पर अब यहाँ पे आपको एक चीज और समझनी है क्योंकि शुक्र और मंगल के अंदर मित्रता नहीं होती। दूसरा दूसरा और सप्तम भाव अष्टम द्वादश तोरी के हिसाब से ये मारक भाव है, खराब भाव है। तो इस वजह से भाव, मतलब इनमें भाव में एक अच्छी चीजें हैं, बट क्योंकि मारक भी होते हैं, तो जो इनके जो स्वामी होंगे शुक्र मेष लगन के अंदर अत्यंत मारक मारक हुए और मार्केश होने के कारण अपना खराब फल देंगे। पर इसका मतलब ये नहीं है कि वो खराब ही फल देंगे, बट उनका अगर प्लेसमेंट अच्छा हुआ। अब प्लेसमेंट का मतलब क्या है, पहले अच्छा अच्छी चीजें बताता हूं। अगर अपनी खुद की राशि में बैठे हैं, यानी तुला में बैठे हैं, वृषभ में बैठे हैं, या फिर ऊंच के होके बैठे हैं, बारहवां भाव निश्चित रूप से हानि को दर्शाता है, पर यहाँ पे बारहवें भाव में शुक्र को अच्छा माना जाता है और ऊंच के होके बैठे, तो इन तीन जगह शुक्र अपना अच्छा प्रभाव देंगे।
वैवाहिक जीवन में यहाँ पे मतभेद करेंगे पर कष्ट नहीं देंगे। तो शुक्र निश्चित रूप से अच्छा फल देंगे, सुखों में वृद्धि करेंगे। मारक केस होने के बावजूद भी मित्र राशि में बैठे हैं। मित्र राशि का मतलब ये है जैसे सप्तम दसम भाव में ही बैठे हैं और शुभ ग्रह से दृष्ट है तो भी अच्छा फल देंगे। पर इसी के ही अपोजिट अगर शत्रु राशि में बैठे हैं, त्रिक भाव में बैठे हैं, बारहवें भाव को छोड़ के छठे आठवें बारहवें भाव में आठ आठवें भाव में बैठे हैं, नीच के जहां छह लिखा है वहां पे वो हो जाते हैं। सूर्य से अस्त है या कमजोर है और पाप ग्रहों से दृष्ट हो जाए तो भी खराब हो जाएंगे। तो ऐसे में क्या होगा, निश्चित रूप से धन का अभाव होगा, जिंदगी में संघर्ष होगा, एजुकेशन में दिक्कत आएगी, व्यक्ति को खान पान के लिए भी कभी कभी संघर्ष करना पड़ जाता है, वैवाहिक जीवन में अत्यंत दिक्कत, मतभेद, परेशानी, डेली इनकम में दिक्कत है। तो ऐसे में शुक्र खराब फल देंगे। शुक्र का बीज मंत्र और शुक्र का दान करना चाहिए। अब चलते हैं दूसरे पे। अगर वृषभ राशि हुई तो यहाँ पे दो होगा, यहाँ पे दो होगा और दो होने के कारण, क्योंकि यहाँ दो तीन चार पांच छह सात वृषभ राशि यहाँ पे होगी, तुला राशि यहाँ होगी, तो वृषभ राशि के स्वामी खुद शुक्र हैं, तो कुंडली के मालिक खुद शुक्र हो गए। तो वृषभ लगन के अंदर तो निश्चित रूप से राजयोग कारक हो गए शुक्र। तो अगर शुक्र का प्लेसमेंट अच्छा है, अपनी खुद की राशि में बैठे हैं, छठे वाले में नहीं, तुला में नहीं, वृषभ राशि में खुद, यहाँ पे तो मालव्य नामक पंच महापुरुष राजयोग करके जातक को जिंदगी के अंदर तमाम सुख प्राप्त कर देंगे। या फिर दसम भाव में, मित्र राशि में, केंद्र त्रिकोण में, केंद्र त्रिकोण का मतलब पहले, चौथे, सातवें, दसवें, पांचवें और नौवें, लाभ भाव धन भाव में भी कोई दिक्कत नहीं। खासतौर से पर अगर अपने मित्र राशि में केंद्र त्रिकोण में है तो ज्यादा आपको फल देंगे, अपनी खुद की राशि में, केंद्र त्रिकोण के अपनी मित्र राशि में। तो निश्चित रूप से क्या होगा, व्यक्ति जिंदगी के अंदर तमाम सुख भोगता है, देखने में सुंदर, जातक की पर्सनैलिटी बहुत अच्छी, साथ ही साथ कुंडली में शुक्र की दशा के अंदर हर प्रकार के सुख व्यक्ति जीवन में अर्जित करेगा। मिथुन राशि अगर है तो यहाँ पे तीन होगा, यहाँ पे तीन होगा तो आप निश्चित रूप से अगर आप देखेंगे यहाँ तीन होगा तो यहाँ पे चार पाँच छः सात, तो एक तो पंचम भाव के स्वामी हुए और एक द्वादश, यहाँ पे दो राशि होगी। तो पंचमेश होने के कारण और मिथुन राशि में बुध के अत्यंत मित्र हैं, बुध से अपनी मित्रता मानती है, और क्योंकि पांचवा और नौवां भाव ये त्रिकोण के सबसे महत्वपूर्ण होते हैं, तो इस कुंडली के अंदर भी शुक्र जातक को बहुत सुख देंगे। एक तो जब पैदा होगा तभी से सुखी होगा, साथ ही साथ व्यक्ति की पढ़ाई बहुत अच्छी, आकर्षक पर्सनैलिटी, जिंदगी के अंदर संतान के बाद तमाम सुख भोगेगा और व्यक्ति का मानसिक संतुलन बहुत अच्छा होगा। और जातक के रिलेशंस, खासतौर से फीमेल अपोजिट रिलेशन होंगे, उसमें कामयाबी, उसमें अच्छा। और शुक्र की दशा अंतर्दशा के अंदर निश्चित रूप से शुक्र के साथ साथ व्यक्ति जिंदगी के अंदर संतान के साथ जो है अपना वैवाहिक जीवन भी जातक का बहुत अच्छा जाता है।
अगर कर्क है, चार लिखा है, तो अगर कर्क लगन यहाँ पे है तो निश्चित रूप से इसमें शुक्र को कौन से भाव मिलेंगे, तो इसमें एक तो ग्यारहवां भाव और एक मिलेगा, और साथ ही साथ देखिए यहाँ चार पाँच छः सात, तो एक तो चौथा भाव मिलेगा यहाँ पे, क्योंकि सात होगा तो यहाँ आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो, तो एक तो सुखेश बनेंगे कर्क लगन के अंदर और एक लाभेश बनेंगे। तो क्योंकि चंद्रमा के साथ वैसे शुक्र की मित्रता नहीं है पूर्ण रूप से, चंद्रमा तो किसी को अपना शत्रु नहीं मानते, पर यहाँ पे शुक्र को सब मानते हैं, पर क्योंकि सुख का भाव, ये जो भाव है ये सुख को दर्शाता है, और शुक्र भी सुख को दर्शाते हैं, और एक लाभ भाव मिला तो शुक्र का अगर प्लेसमेंट अच्छा है और सुख जल, चंद्रमा भी जल तत्व राशि, शुक्र भी जल तत्व राशि, इसलिए यहाँ इस, इस लगन में भी वो कंफर्टेबल ही फील करेंगे। व्यक्ति को जिंदगी के अंदर तमाम सुख, पैतृक संपत्ति का लाभ दे देंगे, बिजनेस व्यापार में तरक्की दे देंगे अगर केंद्र त्रिकोण में मित्र राशि में है। इसके विपरीत अगर खराब है, नीच के हैं, तो सुखों में कमी कर देंगे, मकान वाहन लेने में दिक्कत कर देंगे, लाभ में प्रॉब्लम कर देंगे। सिंह राशि है तो इसका क्या मतलब, तो यहाँ पे सात पांच है तो यहाँ पर पांच छह सात एक मिलेगा तीसरा भाव आ, सिंह लगन के अंदर, और एक मिलेगा, देखिए यहाँ पे होगा पांच छह सात, तो एक तो ये मिला तुला राशि, आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो, एक मिला दसवां भाव, रोजगार का भाव और साथ ही साथ पराक्रम का भाव। और सिंह लगन के पूर्ण रूप से शुक्र मित्र नहीं माने जाते, तो ऐसे में क्या होगा, तो व्यक्ति मेहनत करेगा और निश्चित रूप से रोजगार में वृद्धि करेगा। यहाँ पे उसकी मेहनत के हिसाब से उसकी रोजगार में वृद्धि होगी, बट उसका प्लेसमेंट भी अच्छा होना चाहिए। यानी शुक्र अपने खुद की राशि में, केंद्र त्रिकोण में अगर मित्र राशि में है तो निश्चित रूप से व्यक्ति अगर मेहनत करेगा तो सिंह लगन के अंदर भी जिंदगी के अंदर तमाम सुख प्राप्त करेगा। सिंह लगन के अंदर मेहनत व्यक्ति की बहुत काम आएगी। अब चलते हैं कन्या। अगर देखिए कन्या है, कन्या लगन के अंदर शुक्र पूर्ण रूप से राजयोग कारक ग्रह माना जाता है। इसके मतलब यह है कि यहाँ पे छह लिखा होगा तो यहाँ पे सात, तो एक तो धन का स्वामी बना और मित्र होने के कारण मार्केश नहीं लगेगा, मारक भाव मार्केश नहीं बनेगा शुक्र, तो यहाँ पे सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो और एक भाग्य, एक भाग्य भी मिल गया और धन भी मिल गया। ये कुंडली का सबसे महत्वपूर्ण भाव है। तो इस लगन के अंदर, कन्या लगन के अंदर, ये मैंने देखिए स्टार भी लगाया है, कुंडली में राजयोग कारक बनाते हैं शुक्र। शुक्र अगर केंद्र त्रिकोण में, धन भाव में और या फिर भाग्य भाव में अपनी खुद की राशि में बैठ जाए तो बहुत ही उच्च कोटि का राजयोग। पर इसके साथ साथ जो है केंद्र त्रिकोण में और जो है लाभ भाव में अगर बैठ गए तो निश्चित रूप से व्यक्ति जिंदगी के अंदर तमाम सुख भोगता है, व्यक्ति का भाग्य साथ देता है, जिस चीज में हाथ डालता है व्यक्ति उसमें उसको बढ़ोतरी मिलती है और धन कमाता है, लाभ कमाता है, उच्च कोटि का सुख के साथ साथ राजयोग भी व्यक्ति को मिलता है। पर शुक्र की डिग्री जरूर देख लीजिए, शुक्र पूर्ण की रूप सौर अवस्था में होगा उतना ही ज्यादा अच्छा है। अगर कमजोर है तो राजयोग में या फिर लाभ में कमी कर देगा, सूर्य से अस्त ना हो। ऐसे में शुक्र का रत्न ओपल या डायमंड पहनना आपके लिए अत्यंत लाभदायक रहेगा। अब आगे चलते हैं दोस्तों, तुला।
इस कुंडली में मैं फिर आपको ये भी बताऊंगा कि सबसे सर्वश्रेष्ठ, ये तो मैंने आपको बता दिया, फिर भी आपको बताऊंगा सबसे सर्वश्रेष्ठ किस में रहेंगे। अब तुला लगन के अंदर सात नंबर, तो तुला लगन के अंदर तो शुक्र कुंडली के मालिक हो गए और एक उनको भाव मिला अष्टमेश का, पर क्योंकि अष्टमेश का दोष नहीं लगेगा क्योंकि लग्नेश है, तो निश्चित रूप से तुला लगन के अंदर शुक्र सुख के साथ साथ आपकी कुंडली में आप में लाभ में वृद्धि कर देंगे। जहां शुक्र बैठेंगे लगन के साथ मजबूत करके सुख में वृद्धि करने के साथ जहां बैठेंगे वहां पे वृद्धि, भाग्य में बैठे तो भाग्य की वृद्धि। कुंडली के अंदर अगर इसमें बैठ गए चौथे भाव में जो कि शनि की राशि होगी, तो सुखों में भी शुक्र का सीधा सीधा संबंध सुख से है, चौथे भाव का भी संबंध सुख से है, तो निश्चित रूप से सुख में तो मालिक होगा व्यक्ति, सुख में तो बहुत ज्यादा वृद्धि कर देंगे शुक्र। तो तुला लगन के अंदर भी शुक्र बहुत अच्छा प्रभाव देंगे। वृश्चिक जो राशि है इसमें शुक्र अपना अच्छा प्रभाव नहीं देंगे। इसके पीछे ये है कि यहाँ पे आठ नौ दस, यहाँ पे अगर आठ है तो वृश्चिक राशि हुई, तो यहाँ पे नौ होगा, दस ग्यारह बारह एक दो, एक तो सब में चलो ठीक है, यहाँ पे ये इनको केंद्र का भाव मिला। फिर यहाँ पे सात आठ नौ दस ग्यारह, यहाँ पे आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो, तो एक तो सातवां भाव मिला वृषभ राशि के कारण, तीन चार पाँच छः सात, और एक आपको बारहवां भाव मिला। तो यहाँ पे मिलता है शुक्र को सप्तम भाव और बारहवां भाव, क्योंकि मार्क हो गए और मंगल के वृश्चिक लगन मंगल की होती है तो मंगल से तो शत्रुता मानते हैं और बारहवां भाव दोष हो गया हानि का, और क्योंकि सप्तवा भाव जो है मार्केश होता है तो इस वजह से सप्तम भाव का दोष लगेगा क्योंकि मित्र नहीं है, तो यहाँ पे बहुत कष्ट देंगे निश्चित रूप से। अगर मंगल का प्रभाव या माफ कीजिए शुक्र अगर अच्छी भाव में नहीं है तो वैवाहिक जीवन के साथ साथ हर चीज में हानि देंगे, मानसिक रूप से परेशान करेंगे, तनाव करेंगे, कष्ट देंगे, सुखों में दिक्कत देंगे, वैवाहिक जीवन में दिक्कत देंगे। पर अपने खुद की राशि में है, मित्र राशि में है, तो कहीं ना कहीं अपने अशुभ फलों में कमी कर देंगे। अब आगे चलते हैं, धनु अगर है तो अगर यहाँ पे नौ होगा तो डेफिनेटली धनु राशि में भी वो अच्छे प्रभाव नहीं देंगे, क्योंकि एक राशि छठे भाव में होगी और एक राशि जो है उनकी ग्यारहवें भाव में होगी। तो यहाँ पे क्या होगा, धनु राशि के अंदर तो व्यक्ति को शुक्र की दशा अंतर्दशा में पीड़ा होगी, निश्चित रूप से ऑब्स्टेकल्स प्राप्त करेगा, सुखों में थोड़ा डिले होगा और लाभ में दिक्कत आएगी। पर यही शुक्र अगर अपनी खुद की राशि में ऊंच का होकर बैठा है तो निश्चित रूप से नकारात्मक फल में कमी होगी और कुछ चीजें पॉजिटिव भी आपको देखने को मिलेगी। अब मकर, मकर राशि अगर यहाँ पे दस हुआ तो यहाँ पे दस होगा, दस होने के कारण मकर राशि के अंदर एक तो पंचम भाव मिलेगा कुंडली के अंदर इनको, तो देखिए यहाँ पे एक दोबारा से देखिए यहाँ दस होगा, दस का मतलब मकर राशि, तो यहाँ पे एक दस, यहाँ ग्यारह, यहाँ बारह, यहाँ एक या दो, एक तो वृषभ राशि मिली, पंचमेश त्रिकोण का भाव मिला, यहाँ तीन चार पाँच छः सात और एक मिला दसम भाव। तो मकर लगन के अंदर एक तो केंद्र का मिला, एक तो त्रिकोण मिला, एक केंद्र का मिला, अत्यंत लाभदायक, क्योंकि एक तो पांचवें भाव से भी भाग्य को दर्शाते हैं, आकस्मिक लाभ को दर्शाते हैं, और दसवां भाव आपका रोजगार का होता है, इसलिए मकर लगन के अंदर भी अत्यंत लाभदायक। उनकी वृषभ लगन और तुला लगन उनकी खुद की है शुक्र की, बट उसके बावजूद भी मकर लगन के अंदर सबसे सर्वश्रेष्ठ रिजल्ट देंगे, क्योंकि दो भाव बहुत सर्वश्रेष्ठ मिल गए केंद्र त्रिकोण के, तो निश्चित रूप से व्यापार के साथ साथ व्यक्ति का भाग्य उदय कर देंगे। अगर शुक्र की दशा दशा में तमाम सुख भोगेगा व्यक्ति। अब कुंभ अगर लगन है, कुंभ अगर लगन है, यहाँ ग्यारहवा लिखा है, तो कुंभ लगन जो कि शनि की है, तो शुक्र को एक चौथा भाव मिलेगा और एक भाग्य भाव का, तो मकर लगन की तरह ये भी अत्यंत लाभदायक, एक भाग्य आपके साथ हो गया, भाग्य मिल गया आप। भाग्य का मतलब ये है कि अगर आप कुंडली में शुक्र अच्छा है तो जिस चीज में हाथ डालोगे भाग्य साथ देगा। और चौथा भाव जिंदगी के अंदर तमाम सुख का है, सुख से शुक्र का सीधा संबंध है, तो यहाँ भी, भी राजयोग कारक हो गया, शुक्र आपको तमाम सुख देगा। अब मीन राशि की अगर बात करें तो एक तीसरा भाव मिल जाएगा शुक्र को, और साथ ही साथ कुंडली के अंदर अष्टम भाव, अत्यंत कष्ट देंगे, मेहनत के बाद व्यक्ति को रिजल्ट नहीं मिलेगा। अगर अपनी खुद की राशि में है तो नकारात्मक फल कम करेंगे, थोड़े पॉजिटिव रिजल्ट मिल सकते हैं, पर मीन लगन के अंदर भी बहुत कष्ट देंगे शुक्र की दशा अंदर दशा। अगर हम देखें पर शुक्र क्योंकि शुभ ग्रह है, प्लेसमेंट अच्छा है, मित्र राशि में शुभ ग्रह से दृष्ट है, तो निश्चित रूप से फायदा। मेष लगन के अंदर कष्टदायक है, हालांकि मेष लगन के अंदर अगर प्लेसमेंट अच्छा है तो ठीक है, पर आपको वृश्चिक राशि, धनु राशि और मीन राशि, इसमें शुक्र आपको बहुत खराब फल देंगे। अच्छे रिजल्ट देंगे राजयोग कारक कन्या लगन के अंदर, इसके साथ साथ वृषभ लगन के अंदर अच्छे, मिथुन लगन के अंदर अच्छे, कर्क लगन के अंदर भी ठीक, सिंह लगन के अंदर भी ठीक, तुला लगन, कन्या लगन के अंदर भी अच्छे, तुला लगन और साथ ही साथ मकर और कुंभ के लगन में भी अच्छे। पर मकर, कुंभ और कन्या, इन तीन लगनों के अंदर सर्वश्रेष्ठ राजयोग कारक ग्रह माने गए हैं शुक्रदेव, क्योंकि दो भाव अच्छे मिले। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।